हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel DHARMENDRA MATH SOLUTION में। आज आप लोगों को calendar का क्वेश्चन हल कराएँगे। सबसे पहले हम आपको calendar का बेसिक तरीका बताते हैं जो सबको समझ में आएगा। देखो, कुछ कोड है, आपको याद करना पड़ेगा। सबसे पहले शताब्दी, शताब्दी में जैसे कि हम बताते हैं आपको सौ, शताब्दी में सौ, सौ का कोड याद करना पड़ेगा बस। दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ। ठीक, देखो पाँच सौ का, सौ का कोड हम केवल याद करेंगे, सौ का कोड पाँच। ठीक, और दो सौ का कोड कैसे निकालेंगे? दो सौ का कोड निकालने के लिए हम आपको तरीका बताते हैं। जैसे कि सौ का कोड पाँच है ना, तो सौ प्लस सौ हो गया दो सौ, दो सौ होता है ना जोड़ने पे, दो सौ होता है ना, तो सौ का कोड पाँच होता है, फिर सौ का कोड पाँच, पाँच पाँच दस, दस को सात से भाग देंगे, सात एक कम सात, तीन शेष बचेगा ना, यहाँ तीन शेष बचेगा, तो दो सौ का कोड हम तीन लिखेंगे। ठीक, इसी प्रकार तीन सौ का निकालेंगे। तीन सौ का निकालने के लिए हम मिटा लेते हैं थोड़ा से। तीन सौ का निकालने के लिए देखो सौ प्लस सौ प्लस सौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन सौ। ठीक, जोड़ने पे तीन सौ होगा। सौ का कोड पाँच, फिर सौ का कोड पाँच, फिर सौ का कोड पाँच, तो पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह, पंद्रह होगा ना। इसको जोड़ने पे पंद्रह आया। पंद्रह को सात से भाग देंगे, पंद्रह को सात से भाग देंगे तो देखो सात से पंद्रह में भाग देना है, सात दूनी चौदह, एक शेष बचा ना, जो एक शेष बचा है ये तीन सौ का कोड एक है। ठीक, और चार सौ का, चार सौ में चार सौ से भाग देंगे तो जीरो बचेगा, चार सौ का कोड जीरो होता है। ठीक, इधर हम मिटा लेते हैं।
और फिर पाँच सौ का कोड निकालना है, चार सौ का कोड जीरो होता है तो सौ बचा, सौ का कोड केवल पाँच होगा, पाँच सौ का कोड केवल पाँच होगा। और छः सौ का, छः सौ में चार सौ से भाग देंगे केवल दो सौ बचेगा। देख लो, चार सौ में अगर छः सौ से में भाग देना है तो एक बार जाएगा तो हो जाएगा चार सौ, ठीक। यहाँ दो सौ बचा और दो सौ का कोड तीन होता है, इसलिए इसका तीन होगा, छः सौ का कोड तीन। इस प्रकार से आप आगे निकाल सकते हैं। मैं आप लोगों को कुछ और कोड बताता हूँ दिन के बारे में, ठीक। इसको हम मिटा लेते हैं। कुछ बेसिक तरीके हैं जो आप लोगों को समझना है, उसके बाद आपको क्वेश्चन बहुत सरल तरीके से हल कराएंगे, ठीक। आपको निकालने का तरीका भी आ गया, आप लोग को ज़्यादा याद नहीं करना पड़ेगा। देखिए, जीरो एक दो तीन चार पाँच, अभी छः लिख लेंगे आगे, ठीक ना। जीरो, जीरो को हम लिखेंगे रविवार, ठीक। एक को लिखेंगे सोमवार, इसे दो को लिखेंगे मंगलवार, तीन को लिखेंगे बुधवार, और चार को बृहस्पतिवार, पाँच को शुक्रवार, पाँच को हम लिखेंगे, अच्छा हम इसे मिटा लेते हैं आगे।
पाँच को लिखेंगे शुक्रवार। और छः को लिखेंगे शनिवार। ठीक, बस केवल आपको इतना ही कोड याद करना है। उसके बाद आपको आगे क्वेश्चन हल कराते हैं। इतना कोड याद करने के बाद आप क्वेश्चन को बहुत सरल तरीके से हल कर लेंगे। ठीक, आगे देखिए क्वेश्चन दिया है, एक मार्च 2020 को कौन सा दिन होगा। ठीक है, तो 2020 है ना, एक मार्च 2020, तो 2020 से पहले क्या आता है, 2019। तो हम 2019 से हल करना चालू करेंगे, 2019। ठीक, 2000 शताब्दी होगा प्लस 19। ठीक, इसको चार से भाग देंगे तो 400 हो जाए, चार पंजे बीस, कट जाएगा पूरा, शेष कुछ नहीं बचेगा, इसका जीरो कोड होगा। ठीक, फिर 19 लिख लेंगे। ठीक, फिर चार चौ सोलह, इसको जोड़ेंगे तो उन्नीस चार तेईस। ठीक, फिर आगे देखिए 2020 आगे निकालना है ना, 2020, तो एक मार्च देखो जनवरी, जनवरी 31 का महीना होता है, जनवरी 31 का होता है, तो इसका सात से भाग देंगे, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, मतलब कि सात चौक अट्ठाईस चार बार जा रहा है ना, तो तीन शेष बच रहा है, तो लास्ट का तीन लिखेंगे। ठीक, और चार से शताब्दी 2020 है, लीप वर्ष है, लीप वर्ष चार से कट जा रहा है, तो फरवरी का कोड एक होगा। ठीक, ये ध्यान देना है, प्लस एक। ठीक, उसके बाद जनवरी हो गया, उसका फरवरी हो गया, और मार्च दिया है एक, और इसे हम जोड़ेंगे तीन एक चार एक पाँच। ठीक, ये पाँच हो गया। ठीक, अब उसके बाद देखो ये पाँच और तेईस जोड़ेंगे, तेईस पाँच अट्ठाईस होगा ना, ये तेईस और ये पाँच जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, यहाँ अट्ठाईस लिख लो। ठीक, अट्ठाईस में सात से भाग दे दो, दोनों को जोड़ने पर, इसको और इसको जोड़ने पर तेईस और पाँच को जोड़ने पर, ये तेईस और ये पाँच को जोड़ने पर सात से भाग देना है तो सत चौक अट्ठाईस, शेष जीरो बचा, जीरो शेष जीरो बचाना, जो शेष बचेगा वही दिन होगा। शेष जीरो बचा तो अभी कोड में लिखा है जीरो रविवार को कहते हैं, तो रविवार आपका आंसर होगा, ठीक, ऑप्शन नंबर डी। ठीक, आगे देखिए, दूसरा कह रहा है एक सितंबर 2020 को कौन सा दिन होगा। ठीक, तो 2020 से पहले क्या आता है 2019, तो हम स्टार्ट करेंगे 2019 से। ठीक, इसको शताब्दी 2000 लिखेंगे, फिर प्लस उन्नीस, ठीक, 2004 से भाग देंगे तो कुछ नहीं बचेगा तो जीरो लिख लेंगे, फिर प्लस उन्नीस वैसे ही लिख लेंगे, फिर प्लस चार चौ सोलह, चार बार जाएगा। ठीक, और इसको जोड़ेंगे तो तेईस ही बचेगा, नौ चार तेरह तेईस हो जाएगा। ठीक, अब देखिए एक सितंबर 2020 दिया है ना, तो अब 2020 लिखेंगे यहाँ पे 2020, ठीक, इज इक्वल टू, अब देखो जनवरी, जनवरी का कोड तीन लास्ट में बचेगा, उसके बाद फरवरी, फरवरी ये लीप वर्ष है ना, 2020 लीप वर्ष होता है, तो हम बोले हैं लीप वर्ष में फरवरी में एक शेष बचता है, तो यहाँ प्लस एक, ठीक, फिर प्लस मार्च तीन, अप्रैल दो, मई तीन, मई तीन होगा ना, फिर जून दो, जुलाई तीन, अगस्त तीन, सितंबर, सितंबर को दिया है एक, तो सितंबर प्लस एक। अब इसको जोड़ेंगे तीन एक चार, तीन सात, दो नौ, तीन बारह, दो चौदह, तीन सत्रह, तीन बीस, एक इक्कीस। इसको जोड़ने पे इक्कीस आ रहा है ना, इसको जोड़ने पर इक्कीस आ रहा है। ठीक है, इक्कीस और तेईस को जोड़ेंगे तो कितना होगा, इक्कीस और तेईस जोड़ेंगे तो चौवालीस होगा। ठीक, तो हम चौवालीस लिख ले रहे हैं। ठीक, अब चौवालीस में हम सात का भाग देंगे लास्ट में, इन दोनों को तेईस और इक्कीस को जोड़ने पे सात से भाग देंगे तो छः बार जाएगा, सच्छंग बयालीस, दो शेष बचा, दो शेष बचा। अब कोड में जाके देखो दूस, दूसरा कोड किसका है, दूसरा है मंगलवार, तो यहाँ मंगलवार ऑप्शन ए सही है। ठीक, आगे देखिए पंद्रह नंबर, आप लोगों को क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग कमेंट जरूर करें कि सर जी आपको क्वेश्चन मेरा नहीं समझ में आ रहा है। ठीक, और आगे देखिए पंद्रह मार्च 2020 को कौन सा दिन होगा। ठीक, सेम उसी प्रकार से हल करेंगे जिस प्रकार से पीछे हल किए हैं। 2020 है ना, तो 2020 से पहले 2019 आता है। ठीक है, तो हम एक दिन एक वर्ष पीछे देखेंगे तो 2000 यहाँ लिखेंगे हम 2019। ठीक, तो इसको बनाएंगे 2000 प्लस उन्नीस। ठीक, चार से 2000 में भाग देंगे तो शेष जीरो बचेगा, प्लस उन्नीस एक बार वैसे ही लिख लेते हैं। ठीक, फिर चार का भाग देंगे तो चार ही बार जाता है, चार चार सोलह, चार पंजे भी ज़्यादा हो जाएगा तो इसलिए चार ही बार ले जाएंगे। ठीक, इसको जोड़ेंगे तो ये भी तेईस होगा। ठीक, ये भी तेईस होगा ना। उसके बाद पंद्रह मार्च 2020, मतलब यहाँ 2020 अब निकालेंगे, 2020, 2020। अब जनवरी देखो, जनवरी में कोड तीन होगा और लीप वर्ष है, लीप वर्ष फरवरी एक का होता है और पंद्रह मार्च तक जाना है, पंद्रह जोड़ दो, पंद्रह लिख दो, तीन एक चार, पंद्रह जोड़ दोगे तो क्या हो जाएगा उन्नीस, तेईस और उन्नीस को जोड़ेंगे, ये तेईस और ये उन्नीस को जोड़ेंगे तो बयालीस होगा। ठीक, तो हम लिखेंगे बयालीस, बयालीस में हम भाग देंगे सात से, सच्छंग बयालीस, शेष जीरो, जीरो का कोड है रविवार, जीरो का कोड है रविवार, तो हमारा बी ऑप्शन सही है। ठीक, आगे देखिए दिया है फिर सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सप्ताह का कौन सा दिन है, सत्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस का सप्ताह का कौन सा दिन है। ठीक, तो हम उन्नीस सौ सैंतालीस दिया है ना, तो उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले उन्नीस सौ छियालीस आता है। ठीक है, तो हम लिखेंगे उन्नीस सौ छियालीस। ठीक, उन्नीस सौ छियालीस। ठीक, अब इसको शताब्दी में चेंज करेंगे तो उन्नीस सौ लिखेंगे प्लस छियालीस, ऐसे लिखेंगे ना। उन्नीस सौ में अगर हम चार सौ से भाग देंगे तो चार चार सोलह सौ, तीन सौ शेष बचता है। तीन सौ का कोड हमने बताया है कि एक होता है, तो यहाँ हम एक लिखेंगे, ठीक, प्लस छियालीस वैसे ही लिख लेंगे, ठीक। फिर चार से भाग देंगे तो छियालीस को अगर चार से हम भाग देंगे तो जाएगा ग्यारह बार, ठीक, ग्यारह, ग्यारह वैसे ही लिख लेंगे। और इसको हम जोड़ेंगे, एक प्लस छियालीस प्लस ग्यारह को जोड़ेंगे तो अट्ठावन होगा, ठीक, आप लोग जोड़ लीजिएगा, अट्ठावन होगा, ठीक। अब देखो उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक, तो उन्नीस सौ सैंतालीस, उसके बाद हमें जनवरी का कोड तीन, फिर फरवरी, ये देखो लीप वर्ष नहीं है, लीप वर्ष नहीं है तो यहाँ फरवरी जीरो होगा, ठीक। उसके बाद मार्च, मार्च का कोड तीन, अप्रैल दो, मई तीन, जून का कोड दो, जुलाई तीन, अगस्त सत्रह अगस्त जाना है प्लस सत्रह, ठीक। अब इसको हम जोड़ेंगे, इसको जोड़ने पे आएगा तैंतीस, ठीक, आप लोग जोड़ेंगे तो इसका जोड़ने पर तैंतीस आएगा, तो तैंतीस और अट्ठावन जोड़ेंगे, ठीक, तैंतीस और अट्ठावन को जोड़ेंगे तो इक्यानवे होगा, ठीक, आप लोग जोड़िएगा तो इक्यानवे होगा। इक्यानवे को हम सात से भाग देंगे, ठीक, तो कई बार जाएगा, सात एक कम सात, नौ बचा घटाने पे एक, सात तिरिक इक्कीस, ठीक, जीरो शेष, जीरो शेष, जीरो को कोड, कोड होता है रविवार, रविवार ऑप्शन नंबर डी, ठीक। आप लोगों का ये वीडियो कैसा लगा आप लोग अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, ठीक। और आगे देखिए, दिया है दो अक्टूबर 2010 को सप्ताह का कौन सा दिन होगा। तो सबसे पहले 2010, 2010 से पहले क्या आता है 2009, तो हम 2009 लिखेंगे इधर, ठीक। और इसे शताब्दी में चेंज करेंगे तो 2000 प्लस नौ, ठीक। दो हज़ार का कोड होता है ज़ीरो प्लस नौ ऐसे ही लिख लेंगे, चार से भाग देंगे तो चार दूनी आठ, दो बार जाएगा ना, प्लस नौ दो इसको जोड़ेंगे ग्यारह हो जाएगा, ठीक। अब मुझे जाना है दो अक्टूबर तक जाना है ना, तो दो हज़ार दस लीप वर्ष तो है नहीं, दो हज़ार दस, ठीक। जनवरी का कोड होगा तीन, फरवरी का कोड ज़ीरो, लीप वर्ष होता तो एक होता, मार्च तीन, अप्रैल दो, मई तीन, अगस्त दो, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई तीन, अगस्त तीन, सितंबर, सितंबर दो, अक्टूबर, लास्ट महीना टू अक्टूबर है दिया है तो प्लस दो, और इसको हम जोड़ेंगे तो इसको जोड़ने पे आएगा तेईस, आप लोग जोड़ लीजिएगा, ठीक। तेईस और ग्यारह, ये ते ग्यारह और ये तेईस को जोड़ेंगे तो हो जाएगा चौंतीस। कितना हो जाएगा? चौंतीस। तो हम लिख लेते हैं चौंतीस, ठीक। चौंतीस में सात से भाग देंगे, सत चौक अट्ठाईस, ठीक। भाग देने पे सत चौक अट्ठाईस तो छः शेष बचा, ठीक। छः शेष बचा तो छः शेष बचा है तो छठवां कोड किसका होता है? छठवां होता है शनिवार, ठीक, शनिवार, ऑप्शन नंबर सी, ठीक। आप लोग अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, आप लोगों को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, ठीक। आगे देखिए, फिर दिया है उनतीस मार्च, उनतीस मार्च 2020 को कौन सा दिन होगा, ठीक। तो 2020 है ना, 2020 से पहले क्या आता है? 2019, तो हम लिखेंगे 2019, ठीक। इसको शताब्दी में चेंज करेंगे, 2000 प्लस उन्नीस, ठीक। इसको 400 से भाग देंगे, इसका कोड हो जाएगा जीरो प्लस उन्नीस, वैसे एक बार लिख लेंगे, फिर चार से भाग देंगे तो चार ही बार जाएगा उन्नीस, चार चौक सोलह, चार बार जा रहा है ना, इसको जोड़ने पर तेईस होगा, ठीक।
फिर दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस ये लीप वर्ष है, ठीक है, लीप वर्ष, इसमें फरवरी में कोड एक होगा। दो हज़ार बीस जनवरी तीन, फरवरी एक, लीप वर्ष है, मार्च उनतीस, वैसे लिख लेंगे। और इसको जोड़ने पे तीन एक चार और उनतीस जोड़ेंगे तो तैंतीस होगा, ठीक। तेईस और तैंतीस इसको जोड़ेंगे तो छप्पन होगा, ठीक। कितना होगा? छप्पन, तो हम लिखेंगे छप्पन, ठीक। अब फिर छप्पन में हम भाग देंगे सात का, सात आठ छप्पन, ठीक। यहाँ कुछ शेष नहीं बचेगा। शेष अगर कुछ नहीं बचता है तो जीरो बचता है ना, जीरो का कोड होता है रविवार, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ठीक है। और आगे देखिए, आगे दिया है पच्चीस मई सोलह सौ छाछठ को सप्ताह का कौन सा दिन था, ठीक। आप लोग इस क्वेश्चन को अपने से हल करेंगे और कमेंट के माध्यम से बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर करें और इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, bye bye, tata.